दोस्तों आज हम ट्रिक से याद करेंगे ISRO लाॅच व्हीकल। देखिए इसरो के द्वारा अभी तक जितने भी मिशन लॉन्च किए गए हैं उन्हें किस व्हीकल से लॉन्च किया गया, किस रॉकेट से लॉन्च किया गया, एग्जाम में यहां से क्वेश्चन पूछे गए हैं, उम्मीद है आगे भी पूछ लिए जाएं। इसी के साथ ही इसरो के द्वारा 2019-20 में जो भी सैटेलाइट लॉन्च की गई है उन्हें किस रॉकेट से या फिर किस लॉन्च व्हीकल से लॉन्च किया गया, इन सबको हम ट्रिक से याद करेंगे मेरे भाई। बिल्कुल छोटा सा प्यारा सा टॉपिक है और ये आपको एग्जाम में एक दो नंबर जरूर दिला सकता है। तो स्वागत है आप सभी का GK mahatmaji में। चलिए शुरू करते हैं फटाफट। सबसे पहले बात करते हैं मिशन मंगलयान, जो कि 5 नवंबर 2013 को इसरो के द्वारा लॉन्च किया गया था। किस व्हीकल से? PSLV C25 से। अब हमें यह व्हीकल याद करना है भाई, कौन सा मिशन किस व्हीकल से लॉन्च किया गया। बात हो रही है मिशन मंगलयान की। मंगल, मंगल से याद आते हैं भाई मंगलवार। और भाई मैं तो यही कहूंगा, अगर आपका कोई भी काम नहीं बन रहा, आपके काम बिगड़ते जा रहे हैं, तो मंगलवार को आप 25 रुपए का प्रसाद बांट दीजिए। पीएसएलवी कॉमन है सब में, C25 यानी कि 25। मंगलवार को आप 11 का नहीं 25 रुपए का प्रसाद बांट दीजिए, आपके बिगड़े काम बन जाएंगे। मंगलयान, मंगलवार को 25 रुपए का प्रसाद बांट दो, बस, और कुछ याद नहीं रखना। और पीएसएलवी की फुल फॉर्म होगी पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल। उसके बाद है चंद्रयान 1, 22 अक्टूबर 2008 को लॉन्च किया गया। कौन से व्हीकल से? पीएसएलवी C11 से। अब देखिए C11, C का हो गया चंद्र, चंद्रयान, और 11 में भी 1 1 आ गए। और बात हो रही है चंद्रयान 1 की, तो बिल्कुल इजी हो गया ना भाई। Chandrayaan 1 C one, Chandrayaan 1 1 C eleven. देखिए दोस्तों इन सभी टॉपिक पर हम डिटेल वीडियो बना चुके हैं, तो हम डिटेल में नहीं जाएंगे, हम सिर्फ व्हीकल को ट्रिक से याद कर रहे हैं। डिटेल वीडियो देखना है तो आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। नेक्स्ट है चंद्रयान 2, 22 जुलाई 2019 को लॉन्च किया गया और ये सब जानते हैं भाई, G S L V M K three से लॉन्च किया गया, जिसे इसरो का बाहुबली रॉकेट भी कहा जाता है। ये इसरो का अब तक का सबसे शक्तिशाली रॉकेट है। क्या नाम है? G S L V M K three. इसी से चंद्रयान 2 को लॉन्च किया गया 22 जुलाई 2019 को। और भाई चंद्रयान 3 लॉन्च किया जाएगा या तो 2021 के एंड में या 2022 में। कौन से व्हीकल से? G S L V M K three से। ये भी बाहुबली रॉकेट से लॉन्च किया जाएगा, याद रखना, G S L V M K three से। उसके बाद मिशन गगनयान लॉन्च किया जाएगा 2022 में G S L V M K three से। देखिए इसरो के पास अभी तक जो भी शक्तिशाली रॉकेट है ना, वो यही है G S L V M K three. तो अपने आने वाले जितने भी मिशन है इसरो के, वो सब इसी से लॉन्च होंगे, G S L V M K three से। तो ये याद करना आपके लिए बिल्कुल ईजी हो जाएगा।
बस मिशन मंगलयान यानी कि मंगलवार को आप पच्चीस रुपए का प्रसाद बांट दीजिए, यानी कि P S L V C twenty five से लॉन्च हुआ और Chandrayaan one P S L V C eleven से लॉन्च किया गया। उसके बाद चंद्रयान टू, चंद्रयान थ्री और मिशन गगनयान ये सब लॉन्च होंगे G S L V M K three से। नेक्स्ट वेरी इंपॉर्टेंट, आर्यभट्ट उपग्रह 19 अप्रैल 1975 को लॉन्च किया गया। कौन से व्हीकल से? इंटरकॉस्मोस रॉकेट से लॉन्च किया गया और ये रॉकेट है सोवियत संघ का। और भाई 101% यहां से आपके आने वाले एग्जाम में जरूर क्वेश्चन पूछा जाएगा, तो इसे हम फुल डिटेल से कवर करेंगे, एक एक पॉइंट जो कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। आर्यभट्ट उपग्रह भारत का पहला उपग्रह था और देखिए आर्यभट्ट उपग्रह को 19 अप्रैल 1975 को लॉन्च किया गया और 17 साल बाद 11 फरवरी उन्नीस सौ बानवे को 1992 को, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट डेट है भाई, ये पृथ्वी पर वापस लौटा। आर्यभट्ट उपग्रह को सोवियत संघ के इंटरकॉस्मोस रॉकेट से लॉन्च किया गया था, जो कि हम आपको बता ही चुके हैं। आर्यभट्ट का वजन था 360 किलोग्राम। इसे इसरो ने सोवियत संघ की मदद से विकसित किया था। और देखिए इस ऐतिहासिक क्षण को यादगार बनाने के लिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने 1976 में दो रुपए के नोट पर आर्यभट्ट उपग्रह की तस्वीर छापी। वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है भाई, हमें पूछा जा सकता है। देखिए जब हमारा पहला उपग्रह यानी कि आर्यभट्ट लॉन्च हुआ 1975 में, तो इस ऐतिहासिक क्षण को यादगार बनाने के लिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने 1976 में दो रुपए के नोट पर आर्यभट्ट की तस्वीर छापी। उसके बाद है आर्यभट्ट उपग्रह लॉन्च किया उस समय देश की प्रधानमंत्री कौन थी या कौन थे? श्रीमती इंदिरा गांधी जी थी। इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और जब आर्यभट्ट उपग्रह लॉन्च किया गया उस समय इसरो अध्यक्ष कौन थे? सतीश धवन। ये 1972 से 1948 तक इसरो के अध्यक्ष रहे। तो भाई जितने भी पॉइंट हमने कवर किए ना, वो A to Z point very very important है। आजकल एग्जाम में घुमा फिरा कर क्वेश्चन पूछते हैं तो कहीं से कुछ भी पूछा जा सकता है। अब हम बात करते हैं इसरो के द्वारा 2019-20 में जो भी सैटेलाइट लॉन्च किए गए हैं वो किस व्हीकल से लॉन्च किए गए, इन्हें भी हम ट्रिक से याद करेंगे। C M S one satellite दिसंबर 2020 में लॉन्च किया गया। ये कम्युनिकेशन सैटेलाइट था, इसे व्हीकल से लॉन्च किया गया P S L V C fifty से। अब C M S, C M, C M S का हो गया साहब। सी एम साहब कोई भी डिसीजन लेने से पहले एक बार नहीं पांच बार सोचते हैं। सीएम साहब कोई भी डिसीजन लेने से पहले एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार नहीं, चार बार नहीं, पूरे पांच बार सोचते हैं, यानी कि P S L V C five zero. CM साहब, सी एम एस कोई भी डिसीजन लेने से पहले एक बार नहीं पूरे पांच बार सोचते हैं। तो सी एम एस को लॉन्च किया गया P S L V C five zero से। उसके बाद है ई एम आई सेट अप्रैल 2019 में लॉन्च किया गया, कौन से व्हीकल से? P S L V C forty five से।
ये एक डिफेंस सैटेलाइट है और देखिए भाई सैटेलाइट पर भी हम कंप्लीट वीडियो बना चुके हैं, फुल डिटेल आपको वहां से मिल जाएगी। अभी हम इनके व्हीकल याद कर रहे हैं ट्रिक से। अब ईएमआई सेट की बात हो रही है, ईएमआई, ईएमआई भाई मैं मुश्किल से मंथली चार पांच हजार रुपए तक की भर सकता हूं। बात हो रही है ईएमआई की, भाई जॉब चली गई, पैसे नहीं है, ईएमआई में मुश्किल से महीने की चार पांच हजार। व्हीकल कौन सा है? PSLV C four five, चार पांच। भाई ईएमआई में मुश्किल से महीने की चार पांच हजार रुपए ही भर पाऊंगा, मेरे पास जॉब नहीं है, पैसे नहीं है। नेक्स्ट कमाल सेट वी टू दो हजार उन्नीस में लॉन्च किया गया PSLV C forty four से। ये सबसे छोटा सैटेलाइट था। अब कलाम से याद आते भाई एपीजे अब्दुल कलाम, और यहां पर व्हीकल है PSLV C four four. APJ Abdul Kalam को ना चारों दिशाओं में, चारों कोनों में, चार चार हो गया ना, और कलाम है एपीजे अब्दुल कलाम, इतने जबरदस्त साइंटिस्ट थे भाई, उसको इंडिया के अंदर चारों कोनों में ही नहीं पूरे वर्ल्ड के चारों कोनों में चार चार उन्हें जाना जाता है, लोग याद करते हैं भाई कि नहीं एपीजे अब्दुल कलाम को। तो Kalam satellite PSLV C forty four से लॉन्च किया गया। उसके बाद है माइक्रोसेट आर 2019 में लॉन्च किया गया PSLV C forty four से। अब बात हो रही है माइक्रोसेट। अब भाई माइक्रोसेट से हो गया माइक्रोमैक्स के सेट, माइक्रोमैक्स के मोबाइल फोन चारों तरफ चारों दिशाओं में चारों कोनों में बुरी तरह से पिट गए भाई। जब से चाइनीज फोन आए ना, उन्होंने इतने कम पैसों में इतनी फैसिलिटी दे दी फोन के अंदर कि माइक्रोमैक्स के फोन ना चारों दिशाओं में चारों कोनों में पिट गए। तो Microsat R PSLV C forty four से लॉन्च हुआ। उसके बाद है कार्टोसेट थ्री दो हज़ार उन्नीस में लॉन्च किया गया PSLV C forty seven से, सैंतालीस से। अब कार्टोसेट से हो गया कार्टो, कार्टून, कार्टोस कार्टून की वही आ रही है भाई। और जो कार्टून टाइप होते हैं ना, उसे कोई भी अपने साथ, यानी कि साथ फोर सेवन है ना भाई, कार्टून लोगों को कोई भी अपने साथ रखना पसंद नहीं करता। कार्टोसेट थ्री 2019 में PSLV C forty seven से, सेवन यानी कि सात। उसके बाद है EOS zero one यानी कि अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट 2020 में लॉन्च किया गया PSLV C four nine से, फोर्टी नाइन से। अब बात हो रही है अर्थ ऑब्जर्वेशन की कि भाई हम अर्थ की खुदाई कर रहे हैं, खुदाई कर रहे हैं, लेकिन उसको ऑब्जर्व नहीं कर रहे, उसका ऑब्जर्वेशन नहीं कर रहे, उसका निरीक्षण नहीं कर रहे। हम चारों तरफ से खुदाई किए जा रहे हैं लेकिन अर्थ का ऑब्जर्वेशन नहीं कर रहे। नो नो नो, चारों तरफ खुदाई कर रहे हैं। चार नौ फोर नाइन सी फोर्टी नाइन से लॉन्च किया गया EOS। और भाई आपके लिए एक सूचना है, देखिए करंट अफेयर 2020 और एनटीपीसी में जो भी ट्रेंडिंग जीके ट्रेंडिंग साइंस के टॉपिक पूछे जा रहे हैं, जो कि हम अपनी वीडियो में कवर कर रहे हैं, उन सभी का PDF, साथ ही हमने 2019 के इंपॉर्टेंट टॉपिक भी इंक्लूड किए हैं, वो सभी मिल रहे हैं आपको मात्र सत्ताईस रुपए में।
अब आपके मन में जिज्ञासा होती है कि सर ये तो ठीक है, लेकिन टॉपिक कौन कौन से वो अगर हमें पता चल जाए तो शायद हम परचेज कर लें। तो भाई इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने अपना टेलीग्राम ग्रुप का लिंक डाल दिया है। आप जैसे ही टेलीग्राम ग्रुप पर पहुंचेंगे आपको सभी टॉपिक मिल जाएंगे कि भाई आपको सत्ताईस रुपए में नब्बे प्लस ये ये टॉपिक मिल रहे हैं। अगर आपको लगे हाँ पैसे वसूल है तो वहीं पर आपको लिंक मिल जाएगा, आप उस लिंक पर क्लिक करके वो PDF परचेज कर सकते हैं, या फिर आप हमें Google pay, Phone pay या Paytm पर भी सत्ताईस रुपए पे करके वो सभी PDF Download कर सकते हैं। उन PDF का लिंक आपको मेल भी किया जाएगा। ज्यादा जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन को चेकआउट कीजिए, टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कीजिए और वहां पर आपको सभी जानकारी मिल जाएगी। उसके बाद बात करते हैं रीसेट टू बी, ये 2019 में लॉन्च किया गया P S L V C forty six से। उसके बाद है रीसेट टू बी are one दो हज़ार उन्नीस में P S L V C forty eight से लॉन्च किया गया। दोनों सिमिलर है तो भाई ट्रिक से याद नहीं करेंगे, इन दो को तो आप वैसे भी याद रख सकते हैं। उसके बाद है जी सेट थर्टी, जनवरी 2020 में लॉन्च किया गया, यह भी कम्युनिकेशन सैटेलाइट था और इसे लॉन्च किया गया Arena five V A two five one से। देखिए जी सेट थ्री जीरो को फ्रेंच गुआना के कोरू स्थित स्पेस सेंटर से European rocket Arena five V A two five one की मदद से लॉन्च किया गया। जी सेट थ्री जीरो एक संचार उपग्रह जो कि इनसेट फोर लेगा, इनसेट फोर ए को 2005 में लॉन्च किया गया था। देखिए इस सैटेलाइट को बनाया तो है इसरो ने, लेकिन इसे लॉन्च किया गया Arena five V A two five one की मदद से। और उसके बाद है जी सेट, इसे फरवरी 2019 में लॉन्च किया गया था। ये भी कम्युनिकेशन सैटेलाइट है और इसे भी Arena five V A two four seven से लॉन्च किया गया। जी सेट थर्टी को टू फाइव वन से, जी सेट थर्टी वन को टू फोर सेवन से, बस ये फर्क है भाई इनमें। तो जितने भी सैटेलाइट थे, जितने भी मिशन थे, वो किस व्हीकल से लॉन्च किए गए हमने कवर कर लिया है। और भाई अब आप 90 प्लस टॉपिक जो हम आपको प्रोवाइड करा रहे हैं करंट अफेयर 2020 19 ट्रेंडिंग जीके ट्रेंडिंग साइंस है, वो आप चेकआउट कर सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम ग्रुप मिल जाएगा, वहां पर आपको कौन-कौन से टॉपिक मिल रहे हैं वो सभी जानकारी फुल डिटेल के साथ मिल जाएंगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।